आज करेंगे हाइद्रबाद शेहर के सियासी हालत पर जिया नाजरी के पुराने शेहर के सियासी हालात अगर आप देखेंगे तो काफी दिल्चस्प दिखाई दे रहे हैं वह इसलिए मैं कहे रहा हूँ मजलिस बचाओ तहरीक के सदर मजीद उल्लाख खान फरत के जलसाओं पर अगर गोर किया गया तो अवाम की कसीर तादा और उनके बयानात स्पीचर्स को सुनने के लिए हजारों तादाद में लोग हो लेकिन क्या ये तादाद ओट में तबदिल होगी फिलाल तो ऐसा महसूस किया जा रहा है कि जलसों में जितने भी लोग आ रहे हैं अगर उसी वक्त पोलिंग रखी गई बैलेट बॉक्स रखा गया तो लोग कह रहे हैं कि मजीद उल्लाख खान फरत भारी अक्सरियत से जितेंगे लेकिन ऐसा होता नहीं जलसों में तो पब्लीक दिखती है लेकिन ये ओटों में तब्दिल नहीं होते हैं आईए देख देख किसी दिर हाथ को लग गया टांग पर टांग रखकर चीर दो यह बेलक बाजी तसरीर आने करता हूँ अगर नहीं चीर दिया तो मैं भी अमार उल्लाख खान की अउलाद नहीं चलिए ये था मजीद उल्लाखान फरत के बारे में हमारा नजीरे आवाम का आध्यों है कि अब चलते हैं चार मिनार कांस्टिंसी को ए 14 मिनार कांस्टिंसी इस सब्सक्राइब के लिए क्लीन स्वीप हो चुकी है अभी सही वह इसलिए मैं कह रहा हूं क्योंकि ऐसा सुना जा रहा था कि टीडिपी कैंड़ेट अली मस्खती को अगर यहां से टिकेट दिया गया टीडिपी की जानिब से तो यह कॉंस्टियेंसी मैं के लिए टफ हो लेकिन ऐसा कहा जा रहा है कि सद्रे मोहतरम बैरिस्टर असदुदी नविसी की प्लाइनिंग को देखते हुए अली मस्खती बिल्कुल पॉल्टिकल फील्ड से इस वक्त एलेक्शन से आउट हो चुके हैं क्योंकि ऐसा कहा जा रहा है कि तेलग्द देशम के सदर चद्रबाबु नैडू ने इन्हें टिकेट देने से इंकार कर दिया है किसी के दबाव में आकर और कांग्रेस पार्टी की जानिब से महम्मद घौस को चार मिनार के टिकेट अनौस कर दिया गया है आये डिक्टे कर दिया कि अनौस कर दिया है कि अनौस कर दिया है कि अब आवाम का यह कहना है जब महम्मद घौस को कांग्रेस पार्टी से चार मिनार का टिकेट मिला तो इम्मायम के लिए अब यह कॉंस्टियंसी बहुत ही आसार हो चिक्ति और मुंताज अहिमत खाइम के केंड़ेट बारी एक से रिच यहां से जीत अजिल करेंगे अईसा अनौस का कहना है आये देख देख झाल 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 अब दूसरी दरफ चलें तो मलक पेट में काफी टफ फाइट होगी वह इसलिए क्योंके मुझाफर अलीखार टीडीपी के कैंडेड यहां से महा कूटी में में नामजद कर दिये गए हैं उन्हें गरीन सिगनल मिल गया है और वो अपना काम शुरू कर रहे हैं ऐसा कहा जा रहा है कि मुझाफर अलीखान बहुती टफ कैंडेड थाबित हो सकते हैं बलाला के लिए आए देखते हैं देखा नाजरीन यह था आज का हमारा अनकट में मुक्तसर सा अनालिसिस शोड़ू उमीद है कि आप लोगों को पसंद आओगा पसंद आया तो शेर करिए लाइक करिए अच्छे कॉमेट करिए नहीं पसंद आया तो देखिए खुश हो जाईए और मुझे आज के लिए दीजिए इजाज़त अल्ला अफिस जाहिए जाहिए